ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे षटतिला एकादशी व्रत के बारे में। हिंदू धर्म में एकादशी का व्रत बहुत अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। एकादशी का व्रत भगवान श्री हरि को समर्पित किया जाता है और जो भी भक्तगण एकादशी का व्रत करते हैं, उन सभी पर भगवान श्री हरि की विशेष कृपा की प्राप्ति होती है। इस माघ माह में कृष्ण पक्ष की एकादशी षटतिला एकादशी के नाम से जानी जाती है। धार्मिक मान्यता भी है कि षटतिला एकादशी के दिन यदि आप तुलसी से जुड़े हुए कुछ विशेष कार्य करते हैं, तब आपकी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी मनोकामना भी बहुत जल्द पूर्ण होती है। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और जानते हैं तुलसी से जुड़े हुए विशेष उपाय जो कि आपको षटतिला एकादशी पर अवश्य ही करना है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी को उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। जिस प्रकार से भगवान शिव को, महादेव जी को त्रयोदशी तिथि यानी कि प्रदोष का व्रत अत्यधिक प्रिय माना जाता है, उसी प्रकार से भगवान श्री हरि को एकादशी का व्रत बहुत अधिक प्रिय माना जाता है। जो भी भक्तगण सच्ची श्रद्धा के साथ ही एकादशी का व्रत करते हैं ना, उन सभी पर भगवान श्री हरि की कृपा बरसती ही रहती है। इतनी बरसती है कि आप सालों भर आजीवन आप इससे आच्छादित रहते हैं। जीवन की हर एक कामनाएँ पूर्ण होती हैं। भगवान श्री हरि की कृपा से मनुष्य को सभी प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं और मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। षटतिला एकादशी का जो व्रत होता है ना दोस्तों, ये मृत्यु लोक यानी कि धरती पर जो हम जीवन जी रहे हैं, इस लोक में तो सभी सुख देता ही है, साथ ही साथ मृत्यु के बाद भी हमें सभी प्रकार के सुखों को देने वाला होता है। इसके संबंध में एक बहुत ही छोटी सी कथा है, उसका भी श्रवण आपको करना चाहिए। कथा अपलोड कर दी गई है वैसे, आप उसे श्रवण कर सकते हैं, लेकिन संक्षिप्त में जान लें कि एक छोटी एक ब्राह्मणी रहा करती थी जो भगवान श्री हरि की पूजा उपासना करती थी, लेकिन दान कभी उसने नहीं किया। जब उसे मृत्यु की प्राप्ति हुई तब वह गई वैकुंठ धाम, क्योंकि उसने धर्म कार्य तो किए ही थे, लेकिन वैकुंठ धाम के उस घर में उसने देखा कि उसके घर में कोई भी सामग्री नहीं है, विशेषकर अन्न, क्योंकि उसने आजीवन अन्न का दान नहीं किया तो उसके घर में अन्न कभी मिला ही नहीं। वह बहुत अधिक चिंतित हो गई, क्योंकि बिना अन्न के व्यक्ति भला कैसे तृप्ति प्राप्त कर सकता है। तब वह हरि के पास गई और बोली, हे प्रभु, मैंने आजीवन आपके पूजा पाठ किया, आपके लिए आराधना की, इतनी भक्ति की, फिर ऐसा दुख मुझे क्यों प्राप्त हुआ? तब भगवान श्री हरि बोले, हे ब्राह्मणी, तुमने वैसे तो बहुत सारे व्रत, तप और उपवास किए, परंतु तुमने कभी भी दान नहीं किया, इसी वजह से तुम्हें इस दुख की प्राप्ति हुई है।
तुम्हें षटतिला एकादशी का व्रत करना चाहिए और दान पुण्य करना चाहिए, जिससे तुम्हारे दुख दूर हो जाएँगे। उस ब्राह्मणी ने षटतिला एकादशी का व्रत किया और दान भी किया, जिसके बाद अन्न धन से उसका घर भर गया। इसलिए प्रत्येक मनुष्य को इस दिन अन्न धन का दान ज़रूर करना चाहिए। तिल का दान विशेष होता है। अब जानते हैं इस दिन किए जाने वाले तुलसी जी से जुड़े हुए उपाय। भगवान श्री हरि के जितने भी भक्त हैं, वह भली भांति जानते हैं कि उन्हें प्रसन्न करना यदि है तो बहुत ही सरल उपाय है तुलसी जी से। तुलसी जी के द्वारा यदि भक्त किसी अन्य चीज़ को अर्पण ना भी कर पाए तब वह तुलसी जी सिर्फ़ तुलसी के दल अर्पण कर देते हैं। मात्र इतना करने से ही ठाकुर जी प्रसन्न हो जाते हैं। हिंदू धर्म में तुलसी का विशेष महत्व माना जाता है और भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए तुलसी के कई उपाय भी किए जाते हैं। षटतिला एकादशी व्रत वाले दिन आपको तुलसी जी का श्रृंगार करना चाहिए। तुलसी जी जहाँ प्रसन्न होती है ना, वहाँ ठाकुर जी स्वयं विराजमान होते हैं। उन्हें हल्दी अर्पण करनी चाहिए, कुमकुम अर्पण करना चाहिए, यदि संभव हो सके तो श्रृंगार से जुड़ी हुई सामग्री अर्पण करनी चाहिए। अब एक विशेष बात अब आप ये भी जान लें कि जहाँ माँ लक्ष्मी प्रसन्न होंगे, वहाँ ठाकुर जी भी विराजमान होंगे। ठाकुर जी को प्रसन्न करने के लिए 108 तुलसी के दलों द्वारा आपको ठाकुर जी की पूजा करनी चाहिए, अर्पण करना चाहिए। 108 पत्तियों के द्वारा उनकी माला बनाएँ और वह इस दिन आपको ज़रूर भगवान श्री हरि को अर्पण करना चाहिए, उन्हें पहनानी चाहिए। इसके अलावा आप दूसरा कार्य भी कर सकते हैं। तुलसी दल को 108 की संख्या में ले लें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते हुए प्रत्येक एक मंत्रों के द्वारा एक तुलसी दल भगवान श्री हरि के मस्तक पर रखना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को इस जन्म के सभी पापों से मुक्ति मिलती है और बड़े से बड़ा जघन्य यदि आपसे पाप हुआ है जो आप किसी से नहीं बोल पाते हैं तो उनसे भी आपको मुक्ति प्राप्त होती है, सभी परेशानियों से भी मुक्ति इससे मिलती है। इस दिन आपको तुलसी जी को कलावा बांधना चाहिए और ठाकुर जी को भी इस दिन पीले रंग के वस्त्र समर्पित करने चाहिए। उस पीले वस्त्र में तुलसी की छापा यदि हो तो बहुत ही शुभ मानी जाती है और यदि तुलसी के छापा ना हो तो ठाकुर जी के उस वस्त्र में तुलसी का दल बाँध करके उन्हें समर्पित कर दें। विश्वास करें, आपके जितने भी कष्ट हैं सभी का हरण हो जाएगा। हाँ, एक बात का विशेष तौर पे ज़रूर ध्यान रखें, इसे बिल्कुल ना भूलें। आपको एकादशी के एक दिन पहले ही तुलसी जी की पत्तियाँ तोड़कर रख लेनी है। एकादशी के दिन तुलसी जी को ये किसी भी प्रकार का कष्ट आपको नहीं देना है। इस दिन आपको काले नीले रंग के वस्त्र नहीं पहनने हैं। मांस मदिरा, तामसिक भोजन, अन्न का त्याग करना है। कभी भी किसी भी तरह से ना किसी की बुराई करें, ना किसी की निंदा करें, ना ही किसी को चोट पहुंचाएँ।
ऐसा हो ही नहीं सकता है कि इतना कार्य कर लेने के बाद भगवान श्री हरि आपसे प्रसन्न ना हो पाए। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत अधिक पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ हम फिर से मिलेंगे। तब तक आप सभी स्वस्थ रहिए, हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए।